ही चेक इट आट गाई स्वागत है आपका इस्टोन टेग में आज हम बात करेंगे वन प्लस नोड टू फाइब जी के बारे में जानेंगे इसके फुल फीचर एंड स्पेसिफिकेशन और क्या है इस मोबाईल में कुछ खास सबसे बहले बात करते हैं इस मोबाईल के इस्पेसिफिल के बारे में जिसमें 6.43 इंचिस की Fluid AMOLED डिस्पेसिफिल आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मोबाईल के aspect ratio की तो 20 to 9 का इसका aspect ratio होगा और 409 PPI की screen density आपको इस मोबाईल में देखने को मिल जाएगी अगर बात करें इस mobile के screen protection की तो इस mobile में Gorilla Glass 5 की screen protection होगी अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इसके operating system, chipset और GPU के बारे में सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के operating system की तो इस mobile में Android 11 का operating system आपको देखने को मिलेगा chipset, media deck, dimensative 1200, 5G होगा और अगर बात करें इस mobile के GPU की तो इस mobile में Mali G77 MC9 का GPU आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस mobile के main camera की जिसमें 58 और 2 megapixel का एक triple camera आपको देखने को मिलेगा camera feature में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 4K और 1080p में अच्छी quality की photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें इस mobile के front camera की तो इस mobile में 32 megapixel का एक selfie camera होगा और selfie camera की video quality 1080p होगी अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इसकी memory के बारे में सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 128 GB, 256 GB के variant में होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो ये mobile 6 GB, 8 GB और 12 GB के variant में आपको देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile के sound quality की तो इस mobile में एक अच्छी quality का stereo loudspeaker भी होगा और 3.5 mm jack आपको इस mobile में नहीं मिलेगा अगर बात करें इस mobile के fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको under display देखने को मिलेगा अब बात करें इस mobile की battery के बारे में जिसमें 4500 mAh की LIPO battery आपको देखने को मिलेगी अगर charging की बात करें तो इस mobile में 65 watt की fast charging भी होगी अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 tap-c USB port आपको देखने को मिलेगा infrared port का feature आपको इस mobile में नहीं मिलेगा अगर बात करें NFC की तो इस mobile में NFC का feature आपको देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस के color price और इस mobile के release date की सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको grey, green और blue color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile के price 37,999 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 28 जुलाई को release हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, share ज़रूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में